लुश्कार दोस्तों 35 परदा क्लास में आप सभी का हार्विक सुआ गब है दोस्तों उडिसा ट्राफिक प्लिस कोस्टेबल का नोटिफिकिसन आ चुगा है आज हम इसी भरती की बारे में चुर्चा करेंगे कब से इसके फॉर्म बनाय स्टार्ट हो चुके हैं लाश्ट अगर आपके फॉर्म को भरते समय कोई गरुती हो जाता है इसको रिलीज होने की डेट आपका नोटिफिक्सन रिलीज हुआ था और नए डिश्टिशन के करम बात करें तो 28 मार्च दोहजार चौबिस से आपके फॉर्म बनाय स्टार्ट हो चुके हैं लाश्ट टेट है अगर आपके फॉर्म को भरते समय कोई गरुती हो जाती है तो उसमें आप करेक्शन करवा सकते हैं तो हाँ पर दो मई 24 को आप अपने फॉर्म में सुदार कर सकते हो पाद का पदady है आपका ये पाद का नाम है आपका है राफिक पांश्टेबल इस्टेट आपको यहां पर सेलरी मिलेगी आपको 26 पदे उन में से एक है आपका स्पोर्ट परसंता है एप्लिकेसन फीस की बात करें तो जन्रल की आपको दोसरोपे फीस रहेगी कि एसी एस्टी पीडवीडी का आपको कोई भी चार्ज नहीं लगेगा इस लिमिट के अगर हम बात करें तो 21 से लेकर 38 साल तक आप इसमें फोर्म बर सकते हो और जाब एक जन्वरी 21 से लेकर 38 साल तक आप फोर्म बर सकते हो इसके आलावा आपको जो छूट मिलेगी आपर जो वर्वर्म साब आपको छूट मिलती है जैसे कि से एस्टी से बीसी या वूमेंज को मिलेगी आपर पांस साल की छूट और पर्शन विद डिसाबिलिटी उनको दस साल की यहां पर छूट मिलने वाली है आईू सीमा आगे हम बात करें इसमें फीजिकल प्रोसेस के बारे में तो फीजिकल प्रोसेस आपके रखी है हाइट है वेट है चेफ्ट है अंदर है SEBC के जो कंडिडेट है मेल कंडिडेट उनकी हाइट होनी चाहिए 118 cm वेट होना चाहिए 55 किलो चाहिए 79 से 84 cm जन्रल SEBC की जो गुमेल है उनकी हाइट होगी यहां पर 158 cm वेट होगा 47.5 किलो ग्राम SEBC के मेल कंडिडेट की हाइट रहेगी 130 cm वेट रहेगा 50 किलो चाहती का विस्तार होगा 46 cm से लेकर 80 cm और SEBC की जो महिला है उनकी हाइट रहेगी आपर 153 cm वेट मांग है आपका 45 किलो आपका जो देखते हैं फिजिकल में आगे आपका फिजिकल इस्टेंडन जो आपका टेस्ट होगा यहां पर रेनिंग होगी 20 होगे 20 awake 20 swept आएंगे 50 nap के एट्यों से 15 nap के15 बाप के मेंज्टी से 15 nap के 15 nap 3 और जन्र दोले से 30 को तीर सैंद कर आएंगे 30 nap के टोटल है आपके 100 कोशन है और 100 nap ​​के कि अगए बात करें समस्क्टाइब के बारे में तो स्लेवन हैं उडिशार इंगलिस दे रहा है उसका टॉपिक वाइज देख सकते हो आपके इस फारनेशनल और इंडियन जोग्रफी है एंडियन हिस्ट्री है व्ल्ड की इस्ट्री है इस अंड्यक्नोलोजी है इंडियन कोल्टी के और सॉस्थ यह है सॉसाइटल इशूस है यहाँ पर आर्थमेटिक से दे रखें यहाँ पर अपर प्रॉप्रप्य डेखा है डिसकाउंट है टाइम एंड वर्क है टाइम एंड डिस्टेंश है मैंशुरेशन है नमबर सिस्टम परसंटेज है तो यह यहां पर दे रखा है अर्थमेटिक आपके मैस का सलेबस और इसके अलावा यहां पर आपका इंगलिस का सलेबस दे रखा है तो यह जानकार आपके लिए उप्योगी हो तो हमारी चैनल को आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले जिसे आने वाली सभी जानकारी सभी वेकेंसी संबन्दी जानकारी आपको सबसे पहले राप्त हो मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी एक नई वेकेंसी के साथ तब तक के लिए जहीं जबारत